इस लिक्विड का प्रयोग नींबू पे, संतरा पे, माल्टा पे, मौसमी पे अगर हम करते हैं तो फूल बहुत तेजी से बनते हैं और फूलों की झड़ने की समस्या दोस्तों तुरंत खत्म होती है। इस वीडियो में जानेंगे कि ये लिक्विड क्या है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों हम आपको बता दें कि इस वीडियो में हम एक ऑरेंज का पौधा लगा के भी दिखाएंगे, क्योंकि इस टाइम इसका बिल्कुल उपयुक्त समय है लगाने का। इस टाइम पे माल्टा, मौसमी, ऑरेंज आप बिल्कुल लगा सकते हैं। उसका पोटिंग मिक्स क्या होना चाहिए दोस्तों उसके बारे में भी आपको बताएंगे। मेरे पास ये मैंड्रिन ऑरेंज का पौधा है और इसका पोटिंग मिक्स बना के हम लगा के भी आपको दिखाएंगे। और जो फ्लावर इस टाइम भर भर के आ रहे हैं दोस्तों, बहुत लोगों को क्वेरी है कि फूल बहुत तेजी से झड़ जा रहे हैं। दोस्तों अगर इस वीडियो को लास्ट तक आप देख लेंगे तो मैं बताऊं आपको कि जो क्वेरी है बिल्कुल आपकी सॉल्व हो जाएगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगर देख रहे हैं Facebook page तो Facebook page को भी फॉलो अप जरूर कर दे। तो आइए सबसे पहले आपको दिखा दें, देखिए आप ध्यान से देखिए, ये है वियतनाम माल्टा और आप देख सकते हैं, देखिए इसमें इतनी प्रचुर मात्रा में फ्लावर दोस्तों ये आ रहे हैं। और मैं आपको बता दूं कि इस टाइम पे अगर आप भी लगा रखे होंगे तो आपके भी पौधे भी बहुत ज्यादा मात्रा में फ्लावर आ रहे होंगे। आप देखिए भर भर के दोस्तों ज्यादा मात्रा में और आपको फ्लावर देखने को नजर आ रहे हैं। दोस्तों ये है वियतनाम माल्टा। और उसके बाद बताएं, ये भी देखिए, ये जो देख रहे हैं ये दोस्तों वियतनाम माल्टा, ये ये भी ये छोटा पौधा है, लेकिन देखिए इसमें भी देखिए फ्लावर बहुत तेजी से ये बनना ये ये शुरू हो रहा है। देखिए गुच्छे गुच्छे में भी इसमें भी फ्लावर ये ये आ रहे हैं। और उसके बाद आपको ये दिखा दें, देखिए ध्यान से देखेंगे तो ये है चाइना मौसमी। दोस्तों इसका मैंने एक बार फल हार्वेस्ट कर लिया है और देखिए दोबारा इसमें फूल बहुत तेजी से आना ये ये शुरू हो गए हैं। उसके बाद मैं अगर आपको दिखा दूं तो ध्यान से देखेंगे, देखिए चाइना ऑरेंज है, ये है चाइना ऑरेंज। और ये देखिए तो ये है बारी वन स्वीट माल्टा। देखिए ये भी मेरा पौधा बहुत हेल्दी है और इसमें ग्रोथ बहुत तेजी से चल रही है। अब देखिए अब इसमें फूल आने का इसमें समय आ रहा है और कुछ लोगों के बारी वन स्वीट माल्टा में फूल आ भी रहा होगा। तो दोस्तों इसमें क्या करना चाहिए, सबसे पहले जो मैंने आपको लिक्विड दिखाया था उस लिक्विड दोस्तों आपको बता दूं लिक्विड है क्या। जैसे आप, मैं आपको दिखा दूं ध्यान से आप देखिए दोस्तों, ये जो लिक्विड है ना, मैंने घरेलू दोस्तों बनाया हुआ है ये फूलों के लिए। देखिए ये मैंने इतना स्पेशली बना के रखा हुआ है, ये बचा हुआ है, तो इसको आज मैं यूज करूंगा और इसको मैं नींबू दोस्तों प्रचुर मात्रा में यूज करता हूं। तो मैं आपको बताऊं कि इसको कैसे बनाते हैं दोस्तों, नोट कर लीजिए, क्योंकि ये सोल्यूशन आपको मार्केट में नहीं मिलने वाला है। घर पे आप इसको बना के तैयार करके और पौधे पे यूज करके रिजल्ट ले सकते हैं। मैं बताऊं आपको कि बहुत ही बेहतरीन काम करता है, इसको नोट कर लीजिए। इसको बनाने के लिए अगर पाँच लीटर आप लेते हैं पानी तो ले लीजिए पाँच लीटर पानी और उसके बाद उसमें 50 एम एल आप ले लीजिए दही।
50 ग्राम आप उसमें गुड़ ले लीजिए, उसको अच्छे तरीके से घोल लीजिए। उसके बाद 5 ग्राम दालचीनी का ले लीजिए पाउडर और 2 एम एल ले लीजिए शहद। दोस्तों चारों सामग्री को घोल लीजिए और घोलने के बाद उस पूरे 5 लीटर में घोल घोलने के बाद उसको ढक के कम से कम अगर ठंडी के मौसम में इसका यूज करना चाहते हैं तो एक सप्ताह तक ढक के रख दीजिए। और इस टाइम पे चल रहा है मार्च का महीना, इस टाइम पे 3 से 4 दिन बिल्कुल उपयुक्त है। दोस्तों रख दीजिए और रखने के बाद 4 दिन बाद उस पूरे 5 लीटर घोल को आपको करना क्या है कि इसको छान लेना। देखिए मैंने इसको छान लिया है और छान लिया और छानने के बाद इसको करना क्या है, इसमें पानी आपको अलग से नहीं मिक्स करना है। और इसको दोस्तों हम स्प्रे पंप में भर के इसको छिड़काव एक कर देते हैं। देखिए इसका छिड़काव हम ये कर देते हैं। और मैं बताऊं दोस्तों आपको कि इसका छिड़काव कब करना है। जैसे आप ये ध्यान से आप देख रहे हैं ना, कुछ इस तरीके का फ्लावर ये दोस्तों जब ये अगर आपके संतरा मौसमी पे अगर ये फ्लावर आ रहे होंगे, Malta पे आ रहे होंगे, तो इस टाइम पे तुरंत इसका छिड़काव करिए। और उसके बाद दोबारा आपको छिड़काव कब करना है, जैसे मैं बताऊं आपको कि दोबारा छिड़काव कब करना है, जैसे इसका जो फ्लावर है ना, फ्लावर का जैसे ये मुंह देख रहे हैं ना, मुंह जब ये खुल जाएगा तो उसके बाद इसका छिड़काव कर दीजिए। दोस्तों इस पान से क्या मिलेगा ना कि जो परागण की जो क्रिया है दोस्तों ना, बहुत फास्ट आपके पौधे में होने लगेगी। इसको दोस्तों आप नोट कर लीजिएगा। जैसे जो मधुमक्खियां जो दोस्तों करते हैं जो परागण काम ना दोस्तों, वो काम बहुत तेजी से होने लगी। जैसे आप ये देख रहे हैं मधुमक्खियां जो ये बैठ रही है इस फ्लावर पे और बैठने के बाद देखिए फिर दोबारा दूसरे फ्लावर पे बैठ रही है। दोस्तों ये परागण का ही काम कर रही है। और इस सोल्यूशन का जब जैसे यूज कर देते हैं ना तो आपके पौधे पे बहुत तेजी से दोस्तों होने लगता है परागण की क्रिया। और समस्या ये आती है कि जब परागण होता नहीं है तो हमारे पौधे से बहुत तेजी से दोस्तों झड़ने लगते हैं फ्लावर। फ्लावर तो खूब आते हैं लेकिन बहुत तेजी से झड़ने लगते हैं। तो ये सोल्यूशन का यूज आप जरूर करिए। जैसे इस कंडीशन में आप आपने यूज कर दिया है, जैसे आप ध्यान से देखिए, मैं आपको दिखा दूं थोड़ा सा, जैसे आप आपको वॉच करिए, देखिए कुछ इस तरीके का देखिए फ्लावर है, इस कंडीशन में आप कर दीजिए। और इसके बाद जैसे इसका मुंह खुल जाता है उस समय मतलब 10 से 15 दिन बाद, 10 से 15 दिन बाद दोबारा इसे कर दीजिए। दोनों बार छिड़काव करने से आप ये देखेंगे कि आपके Malta पे, मौसमी पे, नींबू पे जो फूल ड्राप होने की समस्या है दोस्तों बिल्कुल बंद हो जाएगी। और यहाँ तक कि फलों की संख्या बहुत तेजी से वृद्धि आपको मिलेगी। Malta पे, मौसमी पे, नींबू पे आप इस पे यूज करके जरूर देखिए। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं जो आप जो मेरे सामने जो आप देख रहे हैं ये है मैंड्रिन ऑरेंज का पौधा। इसके लिए पोटिंग मिक्स कैसे बनाते हैं आइए आपको दिखाते हैं पोटिंग मिक्स बना के और इसको लगा के। तो देखिए इसके लिए हमने ये पहले से ऑलरेडी इसमें से कंपोस्ट, मिट्टी और सैंड मिक्स किया हुआ है। और मैं आपको बता दूं कि इसमें मिट्टी आप ले सकते हैं 40%, फोर्टी परसेंट इसमें कंपोस्ट ले लीजिए और ट्वेंटी परसेंट आप ले लीजिए सैंड, जिसे रिवर सैंड कहते हैं, और तीनों को मिक्स कर दीजिए। उसके बाद इसमें जो तो आपको अलग से मिक्स करना बहुत जरूरी है। जैसे मैं आपको दिखा दूं, देखिए ये नीम की खली है, मैंने ले रखा है एक मुट्ठी नीम की खली एक पौधे के लिए। इसको बारह इंची गमले में हम लगाएंगे। और दूसरे में देखिए हमने एक से डेढ़ मुट्ठी हमने ले रखा है बोन मिल, बहुत जरूरी है दोस्तों। तीसरे नंबर पर देखिए हमने हल्का सा इसमें मेरे पास प्रोम था तो मैं ले लिया हूँ। अगर आपके पास बायोजाइम होगा तो बायोजाइम भी इसमें आप ले लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तीनों को इसमें मिक्स कर लीजिए और उसके बाद फंगिसाइड के तौर पे कुछ इसमें आपको डाल दीजिएगा। जैसे फंगिसाइड के लिए देखिए हम इसमें ट्राइकोडर्मा हमेशा यूज करते रहते हैं, आप जो भी फंगिसाइड यूज कर लीजिएगा। एक चम्मच इसमें हम डाल दिए फंगिसाइड और इसको हम मिक्स कर लेते हैं। देखिए इस मिट्टी में ना, इस मिट्टी में आप Malta, मौसमी और ऑरेंज का पौधा आप लगा सकते हैं, क्योंकि इस टाइम पे बहुत तेजी से लोग अपने गार्डन में ऐड कर रहे हैं इसके पौधे, तो इस मिट्टी को बना के और लगा लीजिए। जैसे मैं आपको दिखा दूं, जो जो मेरा ये पौधा है ना दोस्तों, इसको हमेशा आप ध्यान दीजिएगा कि Malta, मौसमी या ऑरेंज जो भी आप लगाने जा रहे हैं अपने गार्डन में, तो उसके रूट वाल के हिसाब से आप गमलों का चयन करिएगा। ये नहीं कि ये पेड़ है तो इसके लिए हम बड़ा गमला चयन कर ले पहले, नहीं। देखिए अब इसके लिए ये देखिए ये बिल्कुल बारह इंच बिल्कुल पर्याप्त है। देखिए हम यहाँ से इसको कट कर दिए हैं और करके इसको हम निकाल देते हैं। अब देखिए इसकी ग्रोथ दोस्तों आप ध्यान से देखेंगे ना, देखिए इसकी ग्रोथ चल रही है। देखिए इसको आप वॉच आउट करिए, आप देखिए ध्यान से इसकी ग्रोथ चल रही है। हाँ, एक चीज और है कि आप दोस्तों आप सोचेंगे कि इस टाइम पे हम पौधा लगा दें और पौधा लगाने के बाद हम उसमें फूल ले लें, तो दोस्तों कभी किसी किसी पौधे में आप <clears throat> लगाएंगे तो फूल आ जाएगा, लेकिन दोस्तों किसी किसी पौधे में फूल नहीं आएगा। तो आप ये ना सोचिएगा कि इसमें फूल नहीं आ रहा है। दोस्तों होता क्या है ना कि आप लगा जब लगाएंगे तो एक से दो महीने दोस्तों लग जाएगा इसको सेट होने में। तो और ये बिल्कुल चल रहा है, इसमें उपयुक्त समय चल रहा है, तो नहीं आएगा तो अगले सीजन में दोस्तों ये जरूर आएगा। देखिए इसको मिट्टी को हम इसमें भर देते हैं और इसको रख के चेक कर लेते हैं। देखिए इतना ये ये बिल्कुल ठीक है और इसके अगल बगल से इसको मिट्टी को हम ये ये भर देते हैं। देखिए अगल बगल से मिट्टी को हम भर दिए। देखिए बारह इंच के मैंने गमले में इसको लगा रखा है और मिट्टी को दोस्तों आप हल्की हल्की ठुकाई भी कर सकते हैं। इसको प्रेस कर दीजिए।
और इसके बाद इसमें हम देते हैं ये पानी। तो इस तरीके से दोस्तों माल्टा, मौसमी, ऑरेंज आप फरवरी, मार्च, अप्रैल के महीनों में ऐड कर लीजिए, ताकि अगले सीजन के लिए आप अपने गार्डन से जो एक चाहत होती है ना कि मौसमी, माल्टा, ऑरेंज हार्वेस्ट करना, वो पूरी हो जाएगी। अब आइए आपको हम बताते हैं कि जो लोग गार्डन में अपने लगा रखे हैं उनको कौन सा इस टाइम फर्टिलाइजर देना चाहिए। तो इस टाइम अगर हम बात करें फर्टिलाइजर की ना, तो खास तौर से अगर गमले में पौधा हम लगा रखे हैं माल्टा, मौसमी और ऑरेंज का, तो दोस्तों इस टाइम पे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का प्रयोग आप जरूर करें। मैं अगर बता दूं, अगर माइक्रो न्यूट्रिएंट के प्रयोग में तो सबसे अच्छी दोस्तों आता है, ये आप देख रहे हैं, ये है सीविड फर्टिलाइजर। अगर दोस्तों मार्केट से परचेज करना नहीं चाहते हैं तो घर पे भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आप बना सकते हैं। आप कमेंट करके बताइएगा, हम आपको बहुत ही बढ़िया वाला माइक्रो न्यूट्रिएंट्स घर पे कैसे बनाते हैं इसके बना के दोस्तों वीडियो आपको दे दूंगा। तो देखिए हम इसको यूज करने जा रहे हैं और उसकी यूज कर लेते हैं। और सीविड फर्टिलाइजर को दोस्तों हम यूज करते हैं ये वाला जो है दो एम एल पर लीटर के हिसाब से। और देखिए हम तीन लीटर पानी ये ले रखे हैं और इसको इसमें हम डाल देते हैं। और दोस्तों अगर सीविड फर्टिलाइजर नहीं होगा तो आप ह्यूमिक एसिड इसको भी आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें पोटेशियम जो ह्यूमिक होता है ना 85% होता है और ये नेचुरल फॉर्म इसमें पाया जाता है। दोस्तों इस प्रोडक्ट का हम ऐड नहीं कर रहे हैं, लेकिन इसको हम यूज किए, इसका रिस्पांस मुझे बहुत बढ़िया मिला है, तो इसका भी आप यूज आप कर सकते हैं। देखिए इसको हम कर देते हैं मिक्स, और मिक्स करने के बाद इसको हम दे देते हैं गमलों में। दोस्तों एक बात है, अगर ज़मीन में अगर माल्टा मौसम में ऑरेंज का पौधा लगा रखे हैं तो आपको माइक्रोन्यूट्रिएंट्स इस टाइम पे देने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि दोस्तों ऑलरेडी वो ज़मीन से ले लेता है, ये आपको ध्यान रहे। तो देखिए हम इसमें भी यूज करते हैं, ये चाइना ऑरेंज का पौधा है। और दोस्तों ये जो दे, जो देख रहे हैं ना, ये वियतनाम वाला जो पौधा है दोस्तों, इसको आप अपने गार्डन में जरूर ऐड करें, क्योंकि दोस्तों इसमें एक बार हम इसमें फल हार्वेस्ट किए थे और ये दोस्तों बहुत ही मीठा मुझे लगा था, बहुत दोस्तों मीठा था। तो इसको आप जरूर अपने गार्डन में ऐड करिए। ये देखिए बारी वन स्वीट माल्टा है, इस पर भी हम यूज करते हैं। और ध्यान से आप देखेंगे ना, देखिए इसके जो पत्ते हैं दोस्तों, ये पतझड़ का समय चल रहा था जनवरी फरवरी में, और देखिए पत्तियां टोटल ये, ये गिर गई हैं। दोस्तों जो पत्तियां गिर गई ना, जिसमें से हम हटाया नहीं है, करेंगे क्या, जब इसकी कर देंगे गुड़ाई और गुड़ाई कर देंगे तो पत्तियां इसमें मिल जाएगी और दोस्तों खाद के तौर पे ये काम कर जाएगी इसी मिट्टी में। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी ना तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी आप जरूर करिएगा। अगर देख रहे हैं Facebook page पे तो Facebook page को भी आप फॉलो जरूर कर दे। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।